हाँ जी दोस्तों, किदा मैं साइरस और आज का वीडियो है जिसमें आपको बताने वाला हूँ healthy syrus diet. एक ऐसी डाइट जिसको लेने के बाद आप हेल्दी रहेंगे, आपकी पिगमेंटेशन, Melasma, पिंपल्स, झाइयाँ जो भी इशू है वो ठीक हो जाएगा। एक बात हमेशा याद रखें, किसी भी एक प्रॉब्लम के लिए अलग से डाइट नहीं बनती है। तो ये जो डाइट बताने जा रहा हूं ये ओवरऑल एक हेल्दी डाइट है। ये डाइट ना ही फैट लॉस के लिए है, ना ही मसल गेन के लिए है या वेट गेन के लिए है, ठीक है। ये जो डाइट है कोई भी व्यक्ति ले सकता है। तो जल्दी से शुरू करते हैं दोस्तों। पहली बार आए हैं तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन भी दबा दें ताकि जब भी मैं फिटनेस, ग्रूमिंग और हेल्थ से रिलेटेड वीडियोस डालूं आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। सो इस हेल्दी डाइट के तीन चार रूल्स हैं जो आपको बता दूं। घर का खाना देसी घी या सरसों के तेल में ही बनना चाहिए और कोई ऑयल नहीं होना चाहिए, ठीक है। और आप दुनिया के किसी कोने में रहते हो, आपकी जो मर्जी डाइट हो लें। ये जो मैं चीज़ें बताने वाला हूं इन चीज़ों को केवल ऐड करना है, समझ आ गई? आप हिंदुस्तान के किसी कोने में हो, दुनिया के किसी कोने में हो, आप ये डाइट बिल्कुल फॉलो कर सकते हैं। अगर कोई medical condition है, अगर डॉक्टर ने आपको ये बोला है कि ये चीज़ नहीं लेनी है तो उस चीज़ को अवॉइड करें, बाकी आप ओवरऑल ले सकते हैं ये डाइट। बहुत सारे लोग कहते हैं सर जी ये चीज़ें हमारे शहर में, हमारे देश में अवेलेबल नहीं है, कई जगह पे कोकोनट वाटर अवेलेबल नहीं है। तो जो चीज़ें अवेलेबल नहीं है उसका हम कुछ नहीं कर सकते, लेकिन बाकी की चीज़ें तो फॉलो करें, ठीक है। शुरू करते हैं अपना वीडियो। तो सबसे पहले जो नंबर वन चीज़ है वो है सैलड। आपको दो टाइम बाउल भर के रॉ वेजिटेबल सैलड खाना है। कई लोग कहते हैं जी सैलड क्या होता है, क्या क्या खाना है। अब ये अगर कोई मर्द मुझसे पूछता है तो मैं बात समझ सकता हूं, लेकिन कोई महिला मुझसे अगर पूछती है कि सैलड में क्या क्या खाना है तो बड़ी अजीब सी बात लगती है ना। <laughs> फिर भी कोई भी कच्ची सब्जी जो आप खा सकते हैं, टमाटर, प्याज, खीरा, बीट रूट हो गया, बंद गोभी हो गया, ब्रोकली हो गया, हरी पत्तेदार सब्जियां। अब हरी पत्तेदार सब्जियों को कैसे खाना है? या जब आप चावल बनाते हैं हरी पत्तेदार सब्जियां उसमें डाल ले, जब आप रोटी बनाते हैं या परांठा बनाते हैं तो उसमें हरी पत्तेदार सब्जियां आटे में ही गूंद लें या उसको परांठा बना के या रोटी बना के खाएं, ठीक है। हरी पत्तेदार सब्जियों को हल्का सा स्टीम करके या यूं कहो कि पाँच मिनट पानी में बॉईल करके भी आप सब अपने खाने के साथ में खा सकते हैं। हरी पत्तेदार सब्जियां बता दी मैंने। सैलड जो खाना है आपने वो कच्चा रॉ वेजिटेबल कोई भी जो, चाहे शलगम भी क्यों ना हो, आप वो खा सकते हैं। टमाटर, प्याज, खीरा, बंद गोभी, ब्रोकली, जो भी चीज़ें आपको मिलती हैं कच्ची वो खानी है। उसमें हल्का सा नींबू डाल लो, हल्का सा काला नमक डाल लो, इसको थोड़ा सा टेस्टी बना के खाओ, क्योंकि जब आप टेस्टी चीज़ खाएंगे तो आपको मज़ा आएगा, जब मज़ा आएगा तो चीज़ें काम करेंगी, ठीक है। दो टाइम रॉ वेजिटेबल सैलड आपको खाना है। आप लंच में कुछ भी खाते हो, डिनर में कुछ भी खाते हो, डजेंट मैटर हिंदुस्तान के किस कोने में रहते हो, चाहे वड़ा पाव खाते हैं, चाहे डोसा खाते हैं, चाहे दाल चावल खाते हैं, कुछ भी खाते हैं, सैलड को दो टाइम ज़रूर खाना है। अब सैलड की साइंस को बताता हूं। अनाज जो होता है एक पुअर वाटर फूड होता है, ये मुश्किल फूड होता है बॉडी को डाइजेस्ट करना, लेकिन जब अनाज के साथ आप सैलड ऐड कर देते हैं तो अनाज भी इजीली डाइजेस्ट होना शुरू हो जाता है, ठीक है।
सैलड बता दिया, ग्रीन लीफी वेजिटेबल, कोई भी हरी पत्तेदार सब्जियां, चाहे बथुआ हुआ, मूली के पत्ते हुए, साग हुआ, पालक हुआ, लाल साग हुआ, को, कोई भी पत्ते हो, लेटस हो गया, वो खाने आपको। सैलड बता दिया, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, जब आप खाली पेट उठते हैं, सबसे पहले मॉर्निंग से शुरू करते हैं। जब आप खाली पेट उठते हैं सुबह गुनगुना पानी या हल्का गर्म पानी ले सकते हैं। उस गर्म पानी में आप दो गिलास तीन गिलास पी सकते हैं। उस पानी में या तो आप लेमन डाल लें, लेमन नहीं है तो आप एक चम्मच शहद डाल लें, एक छोटा चम्मच शहद डाल लें। अगर वो भी नहीं है तो एप्पल साइडर विनेगर है, एक चम्मच वो डाल लें, ठीक है। अगर वो भी नहीं है थोड़ी सी ग्रीन टी डाल लें। तो कुछ भी आपको इन चीज़ों में से लेना है। आइडिया है कि आपको डिटॉक्स करना है, ठीक है। सुबह हल्का गुनगुना पानी दो गिलास से तीन गिलास पी सकते हैं, और उससे भी बेटर है आप कोकोनट वाटर आपको पीना है खाली पेट, क्योंकि ये आपको अंदर से डिटॉक्स करेगा। आपकी जो स्मॉल इंटेस्टाइन है उसमें जो फूड चिपका हुआ है, जो आपने मैदा या बर्गर या समोसे खा रखे हैं, वो उन सबको क्लेंज करेगा। क्योंकि स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर चिपका हुआ जो फूड है, जो गलत फूड है, चाहे वो जंक फूड हो चाहे मैदा हो, ये ही बीमारियों का कारण बनता है, ठीक है। ये बीमारियों का कारण कैसे बनता है? ये टॉक्सिन्स बनते हैं, इसके गलता सड़ता रहता है अंदर, टॉक्सिन्स बनते हैं, बैक्टीरिया बनते हैं, वो जो आपको कई तरह तरह से बाहर आते हैं, चाहे वो पिंपल्स के रूप से बाहर आए, कैसे भी बाहर आते हैं। तो ठीक है, नेक्स्ट ब्रेकफास्ट में क्या, ब्रेकफास्ट में सबसे बढ़िया है आप ओट्स लें एक स्कूप, एक गिलास दूध ले लें, उसमें कोई फल डाल दें अपने, कोई भी सीजनल फ्रूट्स हो जो आप ले सकते हैं वो डाल दें, चाहे केला हो चाहे सेब हो वो डाल दें, उसमें थोड़ा सा सिनेमन पाउडर डाल दें, फिर उसमें थोड़ा सा पीनट बटर डाल दें, उसमें एक स्कूप प्रोटीन डाल दें। प्रोटीन आई हाईली रेकमेंड अपनी डाइट में एक स्कूप प्रोटीन ज़रूर लें। अगर नहीं अफोर्ड कर सकते हैं तो फिर सत्तू डाल सकते हैं। तो मेरा ये वाला वीडियो ज़रूर चेक करें, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा ये स्मूदी कैसे बनानी है। ये स्मूदी बना सकते हैं, या फिर आप सुबह परांठे खाते हैं, मेक श्योर परांठे देसी घी में बने हों, या फिर परांठों में हरी पत्तेदार सब्जियां या कोई भी सब्जी डली हो। या परांठे कैसे बनते हैं, लोग कहते हैं जी परांठे अनहेल्दी होते हैं, कहाँ से अनहेल्दी होते हैं मुझे बताएं। परांठा में क्या बनता, होल व्हीट आटा, फिर उसमें मसाले, फिर उसमें सब्जियां, परांठे कहाँ से अनहेल्दी हो गए, है ना। तो परांठे खाएं या उसकी रोटी टाइप खा सकते हैं, साथ में आप अंडे की भुर्जी ले सकते हैं, या परांठों के साथ कोई भी सब्जी ले लें, कोई चलेगा। अंडा खाते हैं तो अंडे की भुर्जी बना लें, साथ में पनीर खाते हैं पनीर की भुर्जी बना लें, या ये ले लें, या पीनट बटर थोड़ा सा डाल लें। तो अपने हिसाब से जैसा मर्जी खाएं। आप दुनिया का कोई भी ब्रेकफास्ट करते हैं, मेक श्योर एक हाई प्रोटीन डाइट होनी चाहिए आपके ब्रेकफास्ट में, ठीक है। हाई प्रोटीन में क्या बताया मैंने, पनीर बता दिया, अंडा बता दिया और ओट्स वगैरह बता दिए मैंने। या आप जो भी लेते हैं खाएं, ब्रेड, पीनट बटर लेते हैं, जूस लेते हैं, खा सकते हैं। लंच पे आते हैं, मान लीजिए लंच में आप दाल चावल खाते हैं, बहुत अच्छी बात है, दाल चावल खाएं। कोशिश करें आप ब्राउन राइस हो या बासमती राइस हो तो ज़्यादा बेटर है, ठीक है। नॉर्मल वाइट राइस थोड़े अवॉइड कर सकते हैं, लेकिन थोड़े से खाना कोई अनहेल्दी नहीं है। मैं एक हेल्थ के मसले से बात कर रहा हूँ।
बासमती राइस या ब्राउन राइस ले लें, उस उसके साथ आप सब्जी ले लें ढेर सारी। मेक श्योर कि चावल थोड़े कम हो, सब्जी ज़्यादा हो और साथ में आपको सैलड खाना है बाउल भर के। और दही लाजमी है, अगर दही नहीं खाते हैं तो छाछ या लस्सी ले सकते हैं। ये कंप्लीट फूड हो गया आपका लंच। इस लंच से बेहतर कोई लंच नहीं। मान लीजिए आप चावल नहीं खाते हैं तो आप दो रोटी ले लें, मेक श्योर कि रोटी में सब्जियां डली हों, हरे पत्तीदार सब्जियां डली हों, क्योंकि हम मेरे यहाँ क्या होता है, सुबह जब आटा गुनता है ना, काम वाली आती है तो वो हरी पत्तेदार सब्जियां आटे में गूंद देती है, उसके पराठे बना देती है, उसी की हम दोपहर को रोटी बना लेते हैं या रात को रोटी बना लेते हैं, ठीक है। तो आटे में ही गूंद के रख लें। लंच हो गया। शाम को मुट्ठी भर ड्राई फ्रूट्स खाना बहुत ज़रूरी है। अगर आप शाम को चाय पीते हैं कोई बात नहीं, पिए। मैं भी दो टाइम चाय पीता हूं तो चाय हानिकारक नहीं है, बस ज़्यादा मत पिए, ठीक है। चीनी ज़्यादा ना पिए, एक छोटा चम्मच चाय में चीनी लें बस, उससे ज़्यादा नहीं। तो जब चाय पीते हैं तो कभी भी चाय को खाली पेट नहीं खाना, कभी भी चाय को खाने के साथ नहीं खाना, लेकिन चाय के साथ कुछ अगर लेते हैं, जैसे आप आपने दो होल व्हीट ब्रेड ले ली, उस पर पीनट बटर लगाया, चाय पी ली, या चाय के साथ में आपने ड्राई फ्रूट्स ले लिया। तो मैंने ड्राई फ्रूट्स बता दिया। तो डिनर की बात करते हैं। अगर आपने दोपहर को चावल खाए थे तो रात को रोटी खा लो, दो रोटी खाई आपने, ढेर सारा सैलेड खाया, और आपकी जो सब्जी हो प्रोटीन की, प्रोटीन हाई प्रोटीन सब्जी होनी चाहिए, चाहे सोया चंक की सब्जी बना लो, प्रोटीन की भुर्जी बना लो, पनीर की भुर्जी बना लो, तो यहाँ नॉन वेज खाते तो नॉन वेज खा सकते हैं, ठीक है। तो ये डिनर हो गया आपका। अब मैंने जो बताया है इन पांच चीज़ों को इंक्लूड करना ही करना है। सैलेड दो टाइम खाना है, जो मर्जी लंच डिनर करो, सैलेड दो टाइम खाना है, दही खानी है आपको, कोकोनट वाटर पीना है। कोकोनट वाटर खाली पेट पिए ज़्यादा अच्छा है, नहीं तो पोस्ट वर्कआउट भी पी सकते हैं अगर आप वर्कआउट करते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं कुछ कंट्रोवर्शियल चीज़ें। कुछ लोग कहते हैं जी सारे healthy syrus diet में तो फ्लैक्सीड बता रखे हैं, हैं या फिर सिनेमन पाउडर बता रखा है जो बहुत ही गर्म होता है। अरे भैया, गर्म कौन सी चीज़ नहीं होती है? कौन सी चीज़ नहीं? चाय भी तो पीते हो ना, नॉन वेज भी तो खाते हो ना, वो भी तो गर्म होते हैं, ड्राई फ्रूट्स भी तो गर्म होते हैं। दोस्तों आपको तरीके से और सलीके से खाना है। कोई भी सीड खाएं आप, दो छोटे चम्मच सीड खाने हैं आपको। जब भी खाएं कोशिश करें सीड्स को और ड्राई फ्रूट्स को भिगो दें रात को और सुबह उसकी स्मूदी बना के खा लें या जैसे मर्जी खा लें। लोग पूछते हैं जी सीड्स कैसे खाने हैं। देखो सीड्स को या तो रोस्ट कर लें आप, रोस्टेड वाले सीड्स सी, सीड्स बाजार से नहीं लेके आने हैं, ठीक है। आपको लेके आने हैं नॉर्मल सीड्स, रॉ सीड्स लाने हैं, उसको घर में लाके थोड़े से रोस्ट कर सकते हो और एक डब्बे में आप उसको आ, उसका क्या बनते हैं, ग्राइंडर में पीस के रख लो, इतना बड़ा पीस के रख लो, एक हफ्ते में कंप्लीट हो जाएगा। आपको केवल दो छोटे चम्मच खाने हैं। बहुत सारे लोग कहते हैं जी गर्मी हो जाएगी, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, तो क्या हो गया गर्मी हो जाएगी, आपको कौन सा आधा किलो खाने हैं ना, आपको दो छोटे चम्मच खाने हैं, ठीक है। भिगो के खाएं तो ज़्यादा अच्छा है, उसकी जो एंटी न्यूट्रिएंट्स होते हैं भिगोने से वो निकल जाते हैं। सो ड्राई फ्रूट्स और सीड्स को भिगो के खाएं।
मैं ऐसे ही खाता हूँ, मुझे कोई मसला नहीं। बहुत सारे लोगों को थोड़ी पिंपल की शिकायत होती। अब कई लोगों को कुछ चीज़ सूट नहीं करती, इस बात को ध्यान से समझें। अगर आपको फ्लैक्स सीड सूट नहीं करते, चिया सीड पे आ जाओ, ठीक है। चिया सीड अगर महंगे आते हैं, पंपकिन सीड पे आ जाओ। कोशिश करो फ्लैक्स सीड या चिया सीड जरूर लो आप। अगर दोनों लेने हैं तो एक एक चम्मच दोनों का ले लो, भिगो के ले लो, ज़्यादा अच्छा है। अब बात करते हैं सिनेमन पाउडर की। बहुत सारे लोग अक्सर कंफ्यूज हो जाते हैं कि सिनेमन पाउडर कैसे खाना है। भैया जैसे मर्जी खा सकते हो आप, दूध में डाल लो, दही में डाल लो, स्मूदी में डाल लो, सब्जी में डाल लो, चाय में डाल लो, जैसे मर्जी खा सकते हैं आप। और जो सीड्स है वो भी जैसे मर्जी खा सकते हो, भिगो के रख दो, स्मूदी में डाल लो, आप आटे में गूंद लो, जैसे मर्जी करके खा सकते हो। आइडिया है कई जैसे मर्जी खाना है। बहुत सारे लोग कहते हैं सर जी हम फ्लैक्सीड की पिन्नियाँ बनाई हैं, लड्डू बनाए, क्या वैसे खा सकते हैं? जैसे मर्जी खाना है, आइडिया है कि आपको खाना है। अब कई लोग कहते हैं कि जी हाई प्रोटीन डाइट हमें समझ नहीं आती है। देखो, आपको हाई प्रोटीन का मतलब है आपका जितना वेट है उससे ज़्यादा प्रोटीन आपको खानी है, ठीक है। मैं अगर आपका 60 किलो वजन है तो आपको 90 ग्राम प्रोटीन्स डेली बेसिस पे चाहिए। एक मैं एवरेज बता रहा हूं, 1.5 ग्राम प्रोटीन प्रति 1 केजी ऑफ your weight, इतनी प्रोटीन आपको चाहिए। अब प्रोटीन हाई सोर्सेज बहुत सारे सोर्सेज हैं, मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो जरूर चेक करें जिसमें मैंने 10 सोर्सेज बता रखे हैं हाई प्रोटीन के। अब रात को सोने से पहले दूध पी लें, दूध में प्रोटीन है। पनीर खाते हैं, प्रोटीन, पनीर में प्रोटीन है। अगर आप नॉन वेज खाते हैं तो उसमें भी प्रोटीन मिल जाएगा, लेकिन हम वेजिटेरियन ही बात कर रहे हैं। फिर आप ड्राई फ्रूट्स में प्रोटीन है आपके, सोया चंक्स में प्रोटीन है, स्प्राउट्स में प्रोटीन है, दालें हैं, राजमा है, इसमें इनमें प्रोटीन है। जब आप देसी घी यूज़ करते हैं तो उसमें प्रोटीन है। तो देखिए कितनी अच्छी डाइट मैंने बताई है, ये इस डाइट को आप फॉलो करें, ठीक है। बहुत सारे लोग कहते हैं जी हमें समझ नहीं आती है, तो मुझे ये वीडियो दोबारा से बनाना पड़ा कि आपको समझ नहीं आती है डाइट। तो कितनी सिंपल सी डाइट बताई ना मैंने, दुनिया के या विश्व के किसी भी कोने में हो, इन चीज़ों को ऐड करें अपनी डाइट में। अगर इनमें से कोई चीज़ अवेलेबल नहीं है, जैसे मान लो कोकोनट वाटर, तो आप वो उसका, उसका कुछ नहीं कर सकते ना, बाकी चीज़ें तो फॉलो कर सकते हैं। मेक श्योर कि हाई प्रोटीन डाइट होनी चाहिए और आपको एक घंटा वॉक करना कंपलसरी है। अगर आप वर्कआउट करते हैं तो आपका पिगमेंटेशन, Melasma, कोई भी इश्यू है वो जल्दी ठीक हो जाएगा। लेकिन वॉक नहीं करते हैं, आपके पास एक्सक्यूज है तो कोई बात नहीं, आप एक घंटा वॉक करना कंपलसरी है। जब मैं, मैंने बोला है हाई प्रोटीन डाइट होना ज़रूरी है, तो इसका मतलब है आपको अपनी फिजिकल एक्टिविटी बढ़ाना ज़रूरी है, क्योंकि वह जो हाई प्रोटीन डाइट तभी अच्छे से डाइजेस्ट हो पाएगी जब आपकी फिजिकल एक्टिविटी अच्छी होगी। अगर आपके शहर में, आ, इंडिया में कहीं कोई चीज़ अवेलेबल नहीं है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने सारी चीज़ें दे रखी हैं, चाहे वो फ्लैक्सीड हो, चाहे वो सिनेमन पाउडर हो, चाहे वो प्रोटीन हो। बाकी जब तक आपको मसले हैं, ध्यान से सुनो, जब तक आपके मसले हैं, आपको पिगमेंटेशन, Melasma है, कोई इशू है, तो I recommend क्या फिश ऑयल ओमेगा 3 कैप्सूल ले लो, जो नॉन वेज लोग हैं वो फिश ऑयल कैप्सूल ले सकते हैं, जो वेजिटेरियन लोग हैं वो फ्लैक्सीड ऑयल कैप्सूल जो सारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखे हैं वो ले सकते हैं। और अगर आप चाहते हो कि हाई प्रोटीन डाइट हो जाए तो उसमें से एक स्कूप प्रोटीन ले लो आप। जब आप एक स्कूप प्रोटीन लेंगे तो 25 ग्राम प्रोटीन तो आपको वहां से आ गई, बाकी की 40-50 ग्राम जितनी भी बचती है वो आप नेचुरल डाइट से ले सकते हैं। एक चीज़ और रह गई कि पीनट बटर, तो पीनट बटर भी अपनी डाइट में ऐड करें। बहुत सारे लोग कहते हैं जी अगर हमें इतनी प्रोटीन चाहिए तो क्यों ना हम 20-25 अंडे ही खा लें, उससे प्रोटीन मिल जाएगी। आपको क्वालिटी फूड चाहिए। अगर आपको प्रोटीन चाहिए तो आपको प्रोटीन अलग अलग सोर्सेज से चाहिए, चाहे वो फ्रूट से चाहिए, ड्राई फ्रूट से चाहिए, सीड से चाहिए, प्लांट से चाहिए, डेयरी प्रोडक्ट से चाहिए। ये अलग अलग सोर्स जब मिक्स होते हैं तो एक कंप्लीट प्रोटीन बनता है। वैसे ही कोई भी न्यूट्रिएंट्स की बात करूं, चाहे वो ओमेगा थ्री हो, फैट हो, आपको अलग अलग सोर्सेज से ये सब चीज़ें चाहिए, तभी जाके एक बैलेंस डाइट बन पाएगी। जब तक आपको मसला है, I recommend कि आप इस डाइट को फॉलो करें और जो सप्लीमेंट्स है, वे प्रोटीन हो गया या प्लांट प्रोटीन कोई भी ले सकते हैं, दोनों के लिंक नीचे हैं। ओमेगा थ्री और मल्टीविटामिन आप बिल्कुल लें जब तक आपका मसला ठीक नहीं होता। जब आपका बिल्कुल चेहरा ठीक हो जाए तब आप सप्लीमेंट्स को कम कर सकते हैं या बंद कर सकते हैं, लेकिन डाइट पे फोकस ज़रूर करें। मुझे छः साल तक पिगमेंटेशन था, मैंने सब कुछ ट्राई किया, मैं Dermatologists के पास गया, Doctors के पास गया, होम्योपैथिक डॉक्टर आते, Ayurvedic डॉक्टर आते, Peeling कराई, Laser कराए, end of the day nothing worked. छः साल तक मैंने स्ट्रगल किया, लेकिन फिर जाके इसको मैंने अंदर से हील किया। मैंने पूरी रिसर्च करी, मैंने बहुत आर्टिकल्स पढ़े, बहुत स्टडीज़ करी जाके, तब जाके मैंने इस डाइट को बनाया है। सो अपनी डाइट में इस डाइट को एक कागज़ पे लिखें, उस कागज़ को किचन पे चिपका दें। रोज़ अपने आप से पूछें, क्या आज मैंने फ्रूट्स खाए हैं, सीजनल फ्रूट्स खाए हैं, क्या आज मैंने दो टाइम सैलड खाया है, क्या मैंने मुट्ठी भर ड्राई फ्रूट्स खाए हैं, क्या मैंने दो चम्मच सीड्स खाए हैं, क्या मैंने सिनेमन पाउडर खाया है, क्या मैंने दही खाई है आज, क्या मैंने एक हाई प्रोटीन डाइट ली है, क्या मैंने पीनट बटर स्मूदी ली है। तो हर रोज़ अपने आप से पूछना है। देखिए, किसी इंसान को महीने में रिजल्ट मिल जाएगा, किसी को तीन महीने में मिल जाएगा, किसी को छः महीने में। हर इंसान के जीन्स अलग हैं, उसका स्ट्रक्चर अलग है, उसकी, उसका रहन सहन, खान पीन, उसका जो कल्चर है वो अलग होता है, ठीक है। तो make sure high protein diet जो मैंने बताई है उसको लें, एक स्कूप वे प्रोटीन ले लें या प्लांट प्रोटीन, बाकी की डाइट से प्रोटीन लें। सोने से पहले दूध पी सकते हैं। मेक श्योर अपनी फिजिकल एक्टिविटी को इंक्रीज करें क्योंकि आप एक हाई प्रोटीन डाइट ले रहे हो। जब ये सारी डाइट आप लेना शुरू करोगे आपको रिजल्ट अपने आप मिलना शुरू हो जाएगा। मेक श्योर कि आप वर्कआउट करें, और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो जो चीज़ें आपको चाहिए, चाहे वो ओमेगा थ्री हो, वेजिटेरियन लोगों के लिए ओमेगा थ्री हो, नॉन वेज लोगों के लिए हो, प्रोटीन हो, सिनेमन पाउडर, पीनट बटर, सब कुछ मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स के नीचे दे रखा है, आप बिल्कुल लें। इस डाइट को लिया, मेरा छः महीने बाद मेरा 80% पिगमेंटेशन चला गया। पाँच महीने तक मुझे कोई रिजल्ट नहीं मिला था, छठे महीने मेरा 80% पिगमेंटेशन चला गया, वो ऑलमोस्ट ही चला गया। बाकी का जो 20% था वो धीरे धीरे नेक्स्ट छः महीनों में गया। तो मेरा अब चेहरा देखें और पुराना चेहरा देखें, कोई पहचान ही नहीं पाएगा मैं वही साइरस हूँ। पहले मैं अनहेल्दी साइरस था, अब मैं काइंड ऑफ healthy syrus हूँ। <laughs> So thank you so much for watching this video. आप मुझसे डायरेक्ट बात करना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम पे आ जाएं। फ्राइडे को रात को आठ बजे मैं लाइव आता हूं और संडे के दिन मैं शाम को चार बजे यूट्यूब पे लाइव आता हूं। आप मुझसे लाइव आके आमने सामने बात कर सकते हैं। और मेरा ज्वाइन का बटन है, अगर आप मुझे सपोर्ट करना चाहते हैं तो मेरे मेंबर बन सकते हैं, ज्वाइन कर सकते हैं। और, और क्या रह गया, <laughs> सो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, ठीक है। कोई क्वेश्चन रह गया है तो आप मुझे कमेंट कर दें या मुझको फिर आप डायरेक्ट लाइव आके मुझसे पूछ सकते हैं। So thank you so much for watching this video. मेरी यही कामना है आप जीवन में खुश रहें, हेल्दी खाएं, वर्कआउट करें, खुश रहें। इन इनके अलावा और कुछ नहीं है जीवन में। Thank you so much.